बहु की मजबूरी एक लड़की की नई नई शादी हुई वे अपने घर में मतलब ससुराल में जैसे ही परवेश की उसे बहुत कुछ अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि उसकी शास हमेशा उसे हर बात पर रोक्ती टोक्ती रहती थी और कुछ न कुछ विरुद बोलते रहती थी उसे अपने पिता की याद आने लगी हर पिता के साथ के समान उसका पिता भी उससे बहुत प्रेम करता था बच्पन से जवानी तक पिता ने अपनी बेटी की सारे जरूरतों को पूरा किया और बहुत लाडों से अपनी बेटी को पाला था तब ही एक दिन क्या हुआ ये नई नई विले दूलन अपनी सास के इस रूखे वैवार के कारण परिशान हो गई कई बार तो उसने अपनी सास को खरी खोटी तक सुना दी जिसके कारण घर में बड़ी असमंजस की स्तिती पैदा हो गई वे अपने पिता के घर लोट आई और रो रोकर पिता से कहने लगी कि पिता जी मुझे अब उस घर में नहीं जाना है पिता जी उस घर में नहीं जाओंगे और मैं आपके पास ही रहूंगी यदि आप मना करोगे तो मैं आत्मत्या कर लूँगी पिता समझदार थे उन्होंने बेटी से कहा, बेटी दो दिन बात कहा, यदि मैं तुम्हें एक बात जा सका हूँ, वैसा करने को तयार हो जाओ, यदि उसके बात भी यही इस्तिती रहती है, तो जो तु कहेगी वही होगा, तुम मेरे पास रहना चाहती है, कोई बात नहीं मेरे पास रहना, लेक तुम अपने मुомें एक कुला पानी भर लेना और तब तक मुउमें भर लेना जब तक सासुमा बोलना ना बंद कर दे और उसके बाद उस पानी के कुले को नाली में थूख देना बेटी कुछ समझ नाी पाई और उसने ऐसा ही करना शरूद कर दिया तुरंध बहू मुउमे पानी भर लेती थी और बहुत देर तक पानी भर रहती तीरे तीरे कुछ ही दिनों में सासुमा का बैवार उस बहु के परती बिनम्र हो गया वो सोचने लगी कितनी अच्छी बहु है पलट कर कोई जवाब नहीं देती है और गुस्सा भी नहीं होती है अब वो उस बहु को ब अपनी बेटी से मिलने के लिए आया घर के सभी लोगों ने पिता का खूब अतिती सकार करा तभी पिता ने अपनी बेटी से कहा बेटी तुम मेरे साथ चलना चाहती थी ना चलो समान पैक कर लो हम वापस चलेंगे तभी बेटी ने कहा नहीं अब मेरा यही घर है मैं अपन जादी